बिहार दिवस में हम लोग गए थे शुरू में नीतीश कुमार के 4 दिन हम लोग शौक नहीं रहे थे बनाने का, जितना लोग था खाने वाला।
हाँ हाँ
हाँ <laughs> हम लोग शौके नहीं थे, 4 दिन थे गांधी मैदान में।
हाँ, वहाँ पर डेली यही mutton ही बना रहे
सिर्फ mutton कबाब ताश सीख।
थे।
प्योर खस्सी है 1 घंटा।
1 घंटा प्योर खस्सी 1 घंटा में रेडी।
हाँ हाँ, घड़ी देखो, 4 रुपये किलो मीट था तब से हम बेच रहे हैं, 4 रुपये केजी।
अच्छा, 4 रुपये केजी। ये चरबोदा है, काफ़ी हेवी चरबोदा होता है।
हाई चरबोदा है जी
एक दिन का कितना mutton सेलिंग होता है?
डेली, समझिए ना 1 क्विंटल।
हाँ। हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे नए वीडियो में। तो दोस्तों एक बार फिर आपको लेकर आ चुके हैं कहाँ, वैसे हम हैं अभी मोतिहारी में। और मोतिहारी में जैसे ही स्टेशन तरफ से आते हैं तो यहाँ पे गांधी चौक है, यहीं पे एक ये यमुना होटल है, 35 से 40 वर्ष पुराना होटल है और इस एरिया में फेमस है। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से यहाँ पे mutton बनाया जाता है, टेस्ट करेंगे और आप तक स्वाद भी पहुंचाएंगे। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। चलिए सबसे पहले यहाँ पे जो एक बड़ा सा कढ़ाई सेट हो रहा है जिसमें कि mutton बनाया जाएगा। वैसे ये कढ़ाई सेट हो गया है और सेट होने के बाद इसमें सबसे पहले मिर्च जा रहा है। मिर्च जाने के बाद इसमें तेज़पत्ता गया, उसके बाद इसमें जा रहा है तेल। वैसे यहाँ पे जो है गैस बंद रहता है, उसी समय सारा चीज़ डाल दिया जाता है तेल तक। उसके बाद अब गैस को जलाया जा रहा है। तो चलिए ये गैस जल चुका है और उसके बाद इसको अभी लाल किया जाएगा। अच्छा, जब ये फ़ौरन लाल हो गया तो इसमें डाले गरम मसाला और लहसुन का कुटा हुआ पेस्ट।
जी जी।
उसके बाद इसमें क्या जाएगा, थोड़ा सा प्याज, वो थोड़ा सा प्याज भी इसमें चला गया है। अब इसको लाल करिएगा।
हाँ
वैसे इसका खुशबू काफ़ी गजब का आ रहा है। वैसे देखिए अभी इसका कलर कितना बेहतरीन है। थोड़ा सा प्याज डाला गया है, मिर्च डाला गया, तेज़पत्ता डाला गया, इस सबको लाल किया जा रहा है। अच्छा, यहाँ पे जो है लहसुन गरम मसाला सबको साथ में ही कूटते हैं, इससे फायदा क्या होता है?
जी। इस थोड़ा फायदा इतने होता है, इस तरह महक खुशबू लाता है इसमें।
हाँ, खुशबू अलग तरीके का आता है, स्वाद अलग होता है।
हाँ, वो अलग तरीका का है। जी।
ये लाल हो गया है, अब क्या डालिएगा इसमें?
हाँ हाँ, इसमें पानी डलाएगा।
अच्छा, इसी में पानी डलाएगा।
हाँ, इसमें पानी डलाएगा, जब खोल जाएगा तब प्याज डलाएगा।
अच्छा, पहले पानी को खौला लेते हैं।
हाँ
तो काफ़ी यूनिक बनाने का टेक्निक है यहाँ पे।
हाँ, इसमें पानी डला रहा है इसमें।
पूरा इसको लाल कर लिया गया।
हाँ
आप देखिए दो दो जग पानी इसमें जा रहा है। तो ये देखिए 2 जग पानी गया है। इस बनाने का टेक्निक यहाँ का बिल्कुल अलग है। क्या
जी, सब अलग अलग है,
स्वाद भी अलग होना चाहिए।
सब कुछ अलग अलग।
कितना पानी जाएगा टोटल इसमें अभी?
चार दो जगह ही देगा।
2 जगह और।
हाँ
ये देखिए फिर से आ गया ये 2 जगह पानी और इसमें डाला जा रहा है।
और पूरे एकदम नदी के तरह मिर्च तेजपत्ता को तैरा दिया गया है इसमें। तो चलिए ये खोल गया है पूरा क्या, ये गया प्याज एक क्रेट, ये गया, फिर ये भी जाएगा अब।
हाँ इस आप प्याज डला इसमें
तो चलिए पूरे के पूरे 2 क्रेट जो है प्याज इसमें डाल दिया गया।
बस। अब इसमें नमक डलाएगा, तब गलेगा, तब बाद में प्याज मिर्च डलाएगा इसमें।
अच्छा, अभी इसमें कुछ नहीं जाएगा, उसके बाद खाली नमक।
अब इसमें खाई नमक बस। चलो
वैसे कितना प्याज है ये टोटल?
ये 2 करेट होगा जी
2 क्रेट। 2 क्रेट में तो लगभग 20 केजी से 30 केजी आ गया होगा।
जी।
20 केजी के आसपास प्याज इसमें अभी डाला गया है।
नमक है
तो चलिए ये नमक डाल रहे हैं पूरे के पूरे।
जी,
कितना डालिएगा अभी? 1 केजी,
देखा था
पूरे पूरे 1 केजी नमक इसमें डाल दिया गया है।
1 केजी है।
जाएगी पूरे ये mutton आ गया है बाल्टी में भर भर के। देखिए 2 बाल्टी mutton आ चुका है यहाँ पे फ्रेश फ्रेश। अब इसमें इसको डाला जाएगा। उसे प्याज जो है लगभग गल गया है इधर। ये इसमें जा रहा है पूरे के पूरे 1 बाल्टी mutton. और ये भी जाएगा। तो इसमें लर ये सभी काफ़ी बड़ा बड़ा है, चुस्ता है ये सभी। इसे कलेजी देखिए पूरा के पूरा कलेजी डाल दिया गया, 1 2। अच्छा, वैसे इस mutton को पकने में अभी कितना टाइम लगेगा? टाइम लगेगा
प्योर खस्सी है, 1 घंटा।
1 घंटा।
हाँ हाँ, घड़ी देखकर।
प्योर खस्सी 1 घंटा में रेडी। वैसे अंकल फिलहाल अभी यहाँ का ओनर हैं आप यहाँ का ओनर हैं।
हाँ हाँ,
कितना पुराना आपका ये होटल है
हमारा होटल बहुत पुराना है। हमारे समय में एक को दुकान मोतिहारी में नहीं था।
जब आप स्टार्ट किए थे?
आज 4 बजे मोतिहारी बंद हो जाता था।
हाँ
आ केवल है और जो बोर्ड है लगा हुआ है उसके उधर वाला 4-8 फीट का रोड था।
हाँ हाँ, छोटा वाला रोड तब स्टार्ट किए थे आप।
हाँ, 8 फीट का रोड था। हाँ, तब हम स्टार्ट किए थे।
कितना से स्टार्ट किए थे?
2 किलो 2.5 किलो 3 किलो का बिक्री था उस समय। लोग कहाँ था, खाने वाला कहाँ था।
हाँ, रेट भी कम होगा उस समय।
वो 4 रुपये किलो मीट था, तब से हम बेच रहे हैं।
अच्छा, 4 रुपये केजी अभी तो हो गया।
4 रुपये केजी। 1 रुपये किलो बासमती चावल था।
वैसे ये खस्सी जो लाते हैं कितने केजी का खस्सी होता है?
सब 8 kilo 9 kilo 8 kilo 9 kilo, उससे बड़ा नहीं।
8 kilo 9 kilo का। ये आ गया चुस्ता हुआ ना, ये चरबोदा है, काफ़ी हेवी चरबोदा होता है।
चरबोदा है, हाई चरबोदा है। हाँ, आई चुस्ता है।
ये देखिए ये चुस्ता देखिए कितना हेवी है। mutton का रेट क्या होता है?
3 पीस मीट 1 प्लेट चावल 150 रुपया।
अच्छा, 3 पीस mutton और चावल के साथ में, चावल के साथ में।
हाँ, 1 प्लेट चावल, हाँ, बासमती, सब बोर्ड पर लिखा हुआ है।
हाँ, मसाला कुछ नहीं डाले हैं ना?
अभी मसाला नहीं, अभी मर्चा है, मरीच है और गरम मसाला का फोरन है।
मिर्च भी डाला गया है। प्याज में इसको पहले गलाइएगा।
हाँ, अब मसाला डालेंगे आपके सामने
अभी फिलहाल कितना mutton एक दिन यहाँ पे सेलिंग होता है?
जी।
एक दिन का कितना mutton सेलिंग होता है?
डेली समझिए ना, 1 क्विंटल
हाँ, 1 क्विंटल। तो अभी लगभग 30-35 केजी बना रहे हैं।
45 किलो है जी।
45 केजी। फिर दोबारा कब बनाइएगा?
फिर बनाएंगे 2:30 बजे आपको 30 किलो।
30 केजी फिर बनेगा।
हाँ, वो कढ़ाई में बनेगा।
हाँ, लगभग एक दिन में।
जो आपको बड़ा वाला कढ़ाई दिखाए हैं उसमें बनेगा 30 किलो, उसके बाद बनेगा 20, और 7-8 बजे बनेगा 15-10।
हाँ, 30 केजी। अच्छा अच्छा, रात में थोड़ा कम बनता है।
हाँ, रात में 9-10 बजे ले दुकानदारी है, 9 बजे।
हाँ। अच्छा, ये मसाला आप डाल रहे हैं, ये जा रहा है हल्दी, ये गया हल्दी।
हाँ,
वैसे हल्दी जो पूरा बाल्टी में भर के रखे हुए हैं। अच्छा, ये जा रहा है मिर्च। अच्छा, अभी मसाला जो है अभी भी अंदाज से ही डालते हैं।
गरम मसाला लाइए,
अच्छा, इसमें क्या है?
गरम मसाला है।
अच्छा, खुद से तैयार करके रखते हैं ये खुद से पिसवाते हैं, सॉरी, ये खुद से पिसवाते हैं या मार्केट का होता है?
आए
ये गरम मसाला खुद से पिसवाते हैं?
नहीं नहीं नहीं, हम उस पर विश्वास नहीं करते, अपना से कुटवा के चलवाते हैं जी, या ऊपर से खाड़ा डालते हैं।
अच्छा, कुटवा के ये चलवाते हैं। अच्छा, ये कुटा हुआ है और जब फोड़न लगाते हैं उस समय भी कूट के डालते हैं।
हाँ हाँ, इसके बाद भी गरम मसाला पड़ेगा कूट कर।
इसके बाद भी पड़ेगा।
हाँ,
ये क्या था?
ये मीट मसाला है,
अच्छा, ये मीट मसाला। अब ये डाल रहे हैं।
किचन किंग है,
अच्छा, ये आ गया लाल पाउडर यानी कश्मीरी मिर्च।
काश्मीरी मिर्च है राकेश का।
बोले।
ये उस्ताद है, हमारे भाई हैं।
अच्छा, आपके भाई हैं, दोनों मिल के चलाते हैं।
हाँ हाँ, इनका नाम है त्रिलोकी पटेल।
उससे mutton बनाने के लिए कहाँ कहाँ गए हैं आप?
पटने हम बेसी बेर गए हैं, ऐसी मोतिहारी से फुर्सत नहीं है हमको, सिर्फ इतना काम है कि फुर्सत नहीं है।
अच्छा, मोतिहारी में ज़्यादा रहते हैं। पटना लगभग क्या बार गए हैं?
20 बेर से ऊपर गए, ऊपर बारात का भी काम करने, सिर्फ mutton बनाने भी एक बार गए थे आज से 10 साल पहले, तो विधानसभा सदस्य लिखा था उनके गेट पर, वहाँ का कारीगर सारा काम किया, हम mutton और चिकन रोस्ट बस तो।
20 बार से ऊपर। हाँ। अच्छा अच्छा, यहाँ वाला स्वाद वहाँ पे दे के आए हैं।
हाँ, बिहार दिवस में हम लोग गए थे शुरू में नीतीश कुमार के, 4 दिन हम लोग शौक नहीं रहे थे बनाने का, जितना लोग था खाने वाला।
हाँ हाँ
हाँ <laughs> हम लोग शौके नहीं थे, 4 दिन थे गांधी मैदान में।
हाँ, वहाँ पर डेली यही mutton ही बना रहे थे।
सिर्फ mutton कबाब ताश सीख सिर्फ यहीं बनाने गए थे।
अच्छा
उस वक्त पटना में उतना दुकान कहाँ था, अब तो चंपारण कितना होटल खुल गया। हम लोग जब गए थे तो इतना होटल कहाँ था पटना। पहले पहले नीतीश कुमार का बिहार दिवस उस समय गए थे।
अच्छा, उस समय गए थे आप बनाने के लिए। वैसे आप देखिए mutton का कलर इसमें कितना बेहतरीन आ गया है, पूरा के पूरा रोगन ऊपर में तैरने लगा है। लगभग 35 से 40 मिनट हुआ है। अच्छा, ये मसाला कूट रहे हैं, क्या सब है इसमें?
हाँ हाँ, गरम मसाला है, लौंग इलायची, लौंग इलायची है, जावित्री है, सहजीरा है, बड़ी इलायची है, छोटी इलायची है, दालचीनी है, केसर है।
ये गरम मसाला का टोटल आइटम होता है।
हाँ, टोटल आइटम देते हैं।
अच्छा, तो ये पहले भी डालते हैं और बाद में भी डालते हैं।
पहले भी डाला हुआ है, बाद में भी डाला जा रहा है। पहले पाउडर बना के डाला हुआ है चाल चाल चूल के, अभी कूट के कि दांत पर गा के पड़े तब मजा आ जाए, इसलिए कूट के फिर।
हाँ हाँ, इसलिए डाल रहे।
हाँ
mutton खाने के लिए आए हुए हैं आप?
जी।
कैसा mutton होता है यहाँ?
बहुत अच्छा होता है।
बहुत अच्छा। कब से खाने के लिए आते हैं?
हम तो 15 साल से खा रहे हैं।
15 साल से। वैसे ये चंपारण का सुने कि बहुत सबसे नामी है, बहुत बहुत पुराना भी है।
सबसे नामी दुकान है जी हाँ, बहुत पुराना।
तो चलिए ये देखिए, इसमें अब गरम मसाला ये कूट के डाला जा रहा है। वैसे ये mutton हो गया रेडी?
हाँ, खस्सी का मीट में कोई टाइम नहीं लगता है।
हाँ
प्योर खस्सी के सामने कटवाते हैं, जब वे सामने कराते हैं, मीट सामने कटवाते हैं तब लाते हैं हम जी।
हाँ, सामने कटवा के ही लाते हैं।
हम पीछा में कोई काम नहीं करा, सामने बनेबो करते हैं।
हाँ, सामने में बन भी रहा है।
हमको कोई पर विश्वास नहीं होता है। हम बूढ़ा हो गए, जवानी से लड़काई से करते करते।
अच्छा।
हम समझिए कि 10-11 साल के थे तभी से कर रहे हैं। हम पढ़े नहीं,
अच्छा ये, हाँ,
भाग गए लखनऊ। वहाँ अमीनाबाद पार्क के सामने नवाब रेस्टोरेंट था, उसी में काम किए, समझिए 7 साल।
अच्छा अच्छा
7 साल काम किया। वहां से आए तो वहीं पर वही 8 फीट का रोड था, तो वहीं पर एक वो पलानी गिरा के और दुकान किए।
अच्छा
उस समय, हाँ, उस समय 2 किलो 2.5 किलो तो बेचबे करते।
अच्छा, वो पन्नी टांग के खिलाते थे। चलिए इधर ये mutton रेडी हो गया और इधर प्लेट लगना भी शुरू है, लोग खाने के लिए आने लगे।
सीना कहले देते रहो, जे मांगे ओकरा के दो ना मंगला ना के है ये मोटकू।
तो चलिए मेरे लिए ये प्लेट लग गया है mutton का। वैसे mutton तो बढ़िया है ही, साथ में चावल देखिए फ्रेश फ्रेश चावल है। और यहाँ पे जो है सिर्फ 110 रुपया में 2 पीस mutton चावल के साथ में मिल जाता है। अगर 3 पीस खाते हैं तो सिर्फ 150 रुपया में मिल जा रहा है। तो चलिए इसको टेस्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे इसमें एक पीस, ये आएगा ये पीस, और उसके बाद ये जाएगा इसमें ग्रेवी चावल के ऊपर। वैसे यहाँ पे देख सकते हैं ग्रेवी किस तरीके का है, एकदम पटना वाला ग्रेवी इसमें आपको मिलेगा। थोड़ा सा चावल और ग्रेवी। ओ सही है। प्याज का मीठापन हल्का हल्का आ रहा है, थोड़ा सा और प्याज होना चाहिए जिससे और बेहतरीन स्वाद आता है। लेकिन प्याज का स्वाद इसमें आपको एकदम खुल के आएगा और उसके बाद तीखा हल्का सा लगेगा, जो कि खाने में बहुत मज़ेदार रहता है।
हाँ, खा जाए।
वैसे ये तो सही है खाने में। एक बार फिर लेंगे तो ये आएगा ग्रेवी और चावल।
ना ना, साइड में लगावे वाला हमर बेटा बा, रखवारी करे वाला, घसकावे वाला, साइड में लगावे वाला, चाहे पट्टी उजला।
उसके बाद अब हम पीस टेस्ट करेंगे। पीस देखिए इस तरीके का होता है। वैसे देखिए इसको जो है आपको घींचना पड़ेगा, आराम से गलेगा नहीं, चबाना पड़ेगा। इस तरीके का होता है, देख रहे हैं आराम से ये टूट रहा है, जैसे चिकन हो जाता है ना पूरा पकने के बाद, उस तरीके का हो गया है। सही है। थोड़ा सा आपको चबाना पड़ेगा, ये देखिए ऐसे देखने से ही आपको पता चल रहा है। और चबाने के बाद भी इसका स्वाद काफ़ी गजब का आएगा। चलिए जल्दी जल्दी इस प्लेट को ख़त्म करते हैं और आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे जगह के साथ और अच्छे खाना के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।